हेलो दोस्तों, नोटिफाई Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, इस वीडियो में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी प्रोवाइड की जाएगी और आप सभी छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है। इस वीक जो है लाखों छात्रों की छात्रवृत्ति उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी। तो इस वीडियो में हम बातें करने वाले हैं किन छात्रों की छात्रवृत्ति जो है इस सप्ताह उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी, किन छात्रों की छात्रवृत्ति जो है अगले सप्ताह उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी और किन छात्रों की जो छात्रवृत्ति है इस सत्र यानी कि सत्र 2023-24 में यहाँ पे उनकी नहीं आने वाली है, वे लोग जो है अपने छात्रवृत्ति से वंचित होंगे। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में आपको प्रोवाइड की जाएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, आगे बढ़ने से पहले मैं छोटा सा इन्फॉर्मेशन आप लोग के साथ यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। देखिए, अगर आप लोग चाहे प्री मैट्रिक के कैंडिडेट होंगे, चाहे पोस्ट मैट्रिक इंटर के कैंडिडेट होंगे, चाहे post matric other than inter के कैंडिडेट होंगे, चाहे फ्रेश होंगे, चाहे रिन्यू होंगे, general OBC SC ST minority किसी भी कास्ट से आप लोग बिलोंग करते होंगे, तो आप लोग का यहाँ पे समाज कल्याण विभाग के द्वारा एक क्राइटेरिया यहाँ पे रखा जाता है। क्राइटेरिया ये होता है कि आप लोग का जो फॉर्म है समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड होना चाहिए और आप लोग के करेंट स्टेटस में verified recommended by district scholarship committee यहाँ पे शो होना चाहिए, ठीक है ना। मायने ये नहीं रखता है कि आप लोग का फॉर्म जो है कब वेरीफाई हुआ है, बशर्ते मायने ये रखता है कि आप लोग का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड होना चाहिए। जितने भी छात्र होंगे जिनका फॉर्म समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड किया जाएगा, वे सभी छात्र जो है स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि इस सप्ताह किन छात्रों की छात्रवृत्ति जो है उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी। तो फ्रेंड, अगर आप लोग जो है यहाँ पे प्री मैट्रिक के कैंडिडेट होंगे, ठीक है ना, प्री मैट्रिक में वे छात्र आते हैं जो अपना कक्षा 9 और कक्षा 10 में एडमिशन कराए होते हैं। तो अगर आप लोगों ने अपना कक्षा 9 कक्षा 10 में एडमिशन कराया होगा तो इस वीक जो है आप लोग की छात्रवृत्ति आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। चाहे आप लोग general OBC SC ST minority किसी भी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, इस सप्ताह यानी कि 15 मार्च तक, ठीक है ना, जो समाज कल्याण विभाग के द्वारा टाइम टेबल रखा गया है, तो 15 मार्च तक जितने भी प्री मैट्रिक वाले कैंडिडेट हैं उनकी स्कॉलरशिप उनके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। तो यहाँ पे जितने भी प्री मैट्रिक वाले छात्र हैं वे लोग अपना स्कॉलरशिप का वेट करें, इस वीक आप लोग की छात्रवृत्ति आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी, ठीक है। अब फ्रेंड, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं किन छात्रों की जो छात्रवृत्ति है अगले सप्ताह, ठीक है ना, किन छात्रों की छात्रवृत्ति जो है अगले सप्ताह उनके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर की जाएगी। तो फ्रेंड, अगर आप लोग जो है पोस्ट मैट्रिक इंटर, ठीक है ना, पोस्ट मैट्रिक इंटर के कैंडिडेट होंगे या तो post matric other than inter के कैंडिडेट होंगे, इन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति जो है नेक्स्ट वीक उनके बैंक अकाउंट में आने वाली है। चाहे आप लोग फ्रेश होंगे, चाहे आप लोग यहाँ पे रिन्यू होंगे, general OBC SC ST minority किसी भी कास्ट से आप लोग बिलोंग करते होंगे, तो समाज कल्याण विभाग के द्वारा जो टाइम टेबल रखा गया है ये 22 मार्च रखा गया है। तो आप लोग की जो छात्रवृत्ति है 22 मार्च तक या तो उससे पहले पहले आप लोग के बैंक अकाउंट में आ जाएगी। यानी कि नेक्स्ट वीक जितने भी post matric inter, post matric other than inter के कैंडिडेट होंगे, उन सभी छात्रों की छात्रवृत्ति जो है 22 मार्च तक या तो उससे पहले पहले उनके बैंक अकाउंट में आएगी। अगर आप लोग के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग के द्वारा वेरीफाइड किया गया है तो आप लोग जो है यहाँ पे एलिजिबल है स्कॉलरशिप पाने के लिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे थोड़ा सा छोटा सा एक कंडीशन है। कंडीशन किन छात्रों के लिए है? कंडीशन यहाँ पे है एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए, ठीक है ना। अगर आप लोग जो है एससी और एसटी वाले छात्र हैं और आप लोगों ने अपना जो फॉर्म है यहाँ पे इकतीस दिसंबर, ठीक है ना, इकतीस दिसंबर 2023 तक फाइनल सबमिट कर दिया होगा, तो आप लोग की भी स्कॉलरशिप जो है 22 मार्च तक या तो उससे पहले पहले आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगी। लेकिन आप लोग जो अगर एससी और एसटी कास्ट से बिलोंग करते हैं और आप लोगों ने अपनी जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है 1 जनवरी 2024 के बाद या तो 31 मार्च, ठीक है ना, 31 मार्च 2024 से पहले अप्लाई किए होंगे, तो उन सभी छात्रों का जो टाइम टेबल है ये डिफरेंट है और इनकी जो स्कॉलरशिप होने आने वाली है ये 28 जून, ठीक है ना, 28 जून 2024 तक आने वाली, ठीक है ना फ्रेंड। तो ये तो कंप्लीट बात रही उन छात्रों के लिए किनकी स्कॉलरशिप इस वीक आएगी, किनकी स्कॉलरशिप नेक्स्ट वीक आएगी। अब यहाँ पे हम बताने वाले हैं किनकी स्कॉलरशिप इस सत्र नहीं आने वाली है। अब फ्रेंड हम बात करने वाले हैं किन छात्रों की छात्रवृत्ति जो है इस सत्र यानी कि सत्र 2023-24 में नहीं आने वाली है। तो फ्रेंड आप लोग जब अपना करंट स्टेटस यहाँ पे ओपन करेंगे, अगर आप लोगों के करंट स्टेटस में यहाँ पे rejected by district scholarship committee वाला रीजन शो कर दिया और यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे रीजन बता दिया गया है, तो आप लोग जो है छात्रवृत्ति से वंचित हैं। आप लोग जो है यहाँ पे छात्रवृत्ति के क्राइटेरिया से बाहर है और आप लोग की जो छात्रवृत्ति है इस सत्र नहीं आने वाली, ठीक है ना। अब बहुत सारे छात्रों का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया है। रिजेक्ट किसी भी कारणवश से किया गया हो, अगर यहाँ पे rejected by district scholarship committee show कर दिया तो उस सत्र आप लोग की स्कॉलरशिप जो है नहीं आने वाली है, चाहे आप लोग का फॉर्म कभी भी यहाँ पे रिजेक्ट किया गया हो, ठीक है ना। अब बहुत सारे छात्र कमेंट कर रहे थे कि सर क्या हम यहाँ पे कर सकते हैं, क्या हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन बचता है फॉर्म वेरीफाइड कराने का। देखिए जब समाज कल्याण विभाग आप लोग के फॉर्म को यहाँ पे रिजेक्ट करता है तो वहाँ पे कोई दूसरा ऑप्शन आप लोग के पास नहीं होता है उसको वेरीफाइड कराने का, ठीक है ना। बट यहाँ पे देखिए मतलब रूल और रेगुलेशन हमेशा चेंज होते रहते हैं। इस सत्र का क्या रूल है, क्या रेगुलेशन है, अभी किसी को पता नहीं है। और आप लोग जो है UP Scholarship के ऑफिशियल साइट पे जाएंगे तो यहाँ पे जो वो लोग अपना नोटिस अपडेट करते हैं, अपलोड करते हैं, तो यहाँ पे वो लोग क्या करते हैं कि 10 से 15 दिन लग जाता है। मान लीजिए अगर नोटिस का डेट जो है यहाँ पे 12 मार्च है तो वे लोग अपलोड कब करते हैं, 20 मार्च, 22 मार्च, 25 मार्च को ये लोग क्या करते हैं, नोटिस को अपलोड करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऐसा कोई अभी नोटिस नहीं जारी किया गया है कि किन्हीं छात्रों का फॉर्म जो है यहाँ पे रिजेक्ट किया गया है, वो लोग कैसे वेरीफाइड कराएंगे। बशर्ते मैं आप लोगों से यही कहूंगा, देखिए आप लोग के पास ज्यादा चांस नहीं है, ओनली 1% का आप लोग का मतलब चांस है आप लोग के फॉर्म को वेरीफाइड कराने का, ठीक है ना। अब ये 1% में जो, जो छात्र चाहे अपना रिस्क ले सकते हैं। रिस्क क्या है कि आप लोग को डायरेक्ट जो है समाज कल्याण विभाग, ठीक है ना, जिस डिस्ट्रिक्ट में आप लोग अपना एडमिशन कराए होंगे उस डिस्ट्रिक्ट में समाज कल्याण विभाग का ऑफिस होगा। अगर आप लोग एससी और एसटी कास्ट से बिलोंग करते होंगे तो एससी और एसटी कास्ट डिपार्टमेंट जाएंगे। अगर आप लोग जो है ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते होंगे तो ओबीसी डिपार्टमेंट में जाएंगे। तो मतलब समाज कल्याण विभाग में अलग अलग डिपार्टमेंट होता है, तो जिस कास्ट से आप लोग बिलोंग करते होंगे उस डिपार्टमेंट में आप लोग जाएंगे। अपना करंट स्टेटस का जो यहाँ पे फोटोकॉपी है उसको निकलवा लीजिएगा। निकलवाने के बाद वहां पे चले जाइए, ठीक है ना। वहां पे जाने के बाद उनसे एक बार इन्फॉर्मेशन लीजिए, वे लोग मतलब क्या वहां पे सलाह देते हैं, क्या वे लोग बताते हैं। बाकी मेरे एंड से आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ, 99% केस में जिन भी छात्रों के फॉर्म को समाज कल्याण विभाग रिजेक्ट करता है उनकी छात्रवृत्ति जो है वो सत्र नहीं आती है। बशर्ते आप लोग के पास अभी एक परसेंट का मौका है, आप लोग समाज कल्याण विभाग ऑफिस जाइए। अगर वहां से ये लोग कुछ उपाय आपको बताते हैं तो उस उपाय को आप लोग फॉलो कीजिए। बट अगर समाज कल्याण विभाग वहां पे आपको बोल देगा कि आपके पास कोई भी मौका नहीं है, कोई भी चांस नहीं है फॉर्म को वेरीफाइड कराने का, तो इस सत्र आप लोग की स्कॉलरशिप नहीं आने वाली। तो फ्रेंड ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। में भी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आया होगा। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। मैं अपने टेलीग्राम इंस्टाग्राम का लिंक जो है कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, तो आप लोग वहां जाके ज्वाइन हो जाइए। जो भी यहाँ पे नोटिस न्यूज आता है मैं उस चैनल पे मतलब अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देता हूँ। फ्रेंड वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आप लोग नए होंगे। फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.